Hi guys welcome to my channel love yourself so आज मैं आपको दिखाती हूँ कि मैंने कितने सारे बॉक्स रिसीव किए हैं। एक्चुअली मुझे मेरे घर का थोड़ा सा मेकओवर करना था, बहुत ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा। सो, मैंने कुछ पेंटिंग्स परचेज़ किए हैं Flipkart से तो आज मैं वही आपको दिखाना चाहूँगी। सो, मैंने ये कोम्बो में लिया है, इसमें मुझे ये एक, दो, तीन, चार, पाँच फाइव फ्रेम्स मिले हैं मुझे। ये पड़ी है मुझे ट्रिपल नाइन में। मतलब वन थाउज़ेंड में ही पड़ी है। तो मैं इसकी क्वालिटी और इसकी प्रिंट आपको दिखा दूँ। और ये मैं अपने वॉल पे लगाने वाली हूँ, जिससे भी काफ़ी अच्छा दिखेगा। ये पहला है। इस पर कॉट लिखा है कि life is full of beautiful moments remember them. And इसकी पैकेजिंग की बात की जाए तो बहुत अच्छे से पैकेज हो के आया था ये। तो इस आ, मतलब कहीं से कुछ टूटा वगैरह कुछ भी नहीं है, ना ही कुछ स्क्रैचेस पड़े हैं। सो काफ़ी अच्छी कंडीशन में मुझे रिसीव हुआ है। एंड ये बैक साइड में कुछ इस तरह से और ये प्लास्टिक का है। ये आपको ऐसा दिखता है कि वुडन का है बट ये वुड सॉरी ये वुडन का ही है, प्लास्टिक का नहीं है बट ये साइड में आपको सिर्फ़ वुडन मिलती है। बाकी ये जो फ्रंट साइड से मिलता है, ये कांच नहीं है। नहीं तो आपको ऐसा लगेगा कि ये कांच है बट ये कांच नहीं है, इसमें ग्लास नहीं लगा हुआ है। सो ये ऐसा इस तरह का है और ये जो आप देख रहे हैं, ये पैक किए हुआ है, ये प्लेन आता है ऐसे इस तरह से। तो ये पहला। एंड ये आप चाहो तो इस पर मतलब खीले से भी अटैच कर सकते हो या फिर आप इस पर ड्यूअल स्टिक भी लगा सकते हो और ड्यूअल स्टिक लगाकर आप वॉल पर लगा सकते हो। तो मैं वैसे ही करने वाली हूँ, मैं वॉल पे कोई खीले नहीं ठोकने वाली हूँ, मैं ड्यूअल स्टिक लगाकर ही वॉल पे सजाऊँगी। सो ये फर्स्ट ऐसे बहुत से वहाँ पे पेंटिंग्स थे बट मुझे ये नेचर का काफ़ी अच्छा लगा सो मैंने ये लिया है। ये सेकंड ये थर्ड एंड ये फोर्थ ये जितने भी मैंने दिखाया ये सेम साइज़ के है, बस इसमें ये जो फिफ्थ नंबर का है, ये छोटा हो दिया दिया हुआ है, क्योंकि वो डिज़ाइन ही वैसी बनी थी कि चार आपको सेम साइज़ के मिलेंगे और एक थोड़ा छोटा साइज़ का, ताकि आप उसको थोड़ा सा को मिसमैच करके वॉल पर थोड़ा सा अच्छे से लगा पाए। इसलिए आपको ये कॉम्बो मिला था। ट्रिपल नाइन में मुझे ये पाँच फ्रेम्स रिसीव हुए हैं।
सो, अगर आपको भी अपने वॉल को थोड़ा सा सुंदर बनाना हो, अपने घर को थोड़ा सा अच्छा दिखाना हो, थोड़ा सा मेकओवर करना है कम प्राइस में, वो भी चीप प्राइस में, अगर आपको बहुत अच्छा अपनी वॉल को सुंदर दिखाना हो तो आप ये परचेस कर सकते हो। मैं इसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। एंड अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि बहुत सारे ऐसे मैंने फ्रेम्स लिए हैं जो मुझे आगे आपको दिखाना है। एंड उससे आपको भी थोड़ा सा आइडिया आ जाएगी कि आप अपने घर के वॉल पे किस तरह के पेंटिंग्स लगाओगे तो वो कैसा दिखेगा या अच्छा लगेगा या नहीं लगेगा, या बहुत से ऐसी आइडियाज़ आपको आ जाएगी। सो अगर आपने लाइक नहीं किया हो तो लाइक कर दीजिए एंड सब्सक्राइब कर दीजिए।